रुजान, अंतरवेशन और बहिरवेशन, ट्रेंड, इंटरपोलेशन और एक्स्टरपोलेशन हमने देखा कि आंकडों को विवस्थित करने और उनके अध्यन के बाद हमें कई बातें पता चलती हैं किन्तु कई बातें हम नहीं जान पाते एक और सवाल यह है कि हमारे पास जिस अंतराल के आकडे हैं उसके आगे के आकडों के बारे में क्या हम कुछ कह सकते हैं माना हमने एक शहर में कुल वर्षा के आकडे कई वर्षों तक ज्यात किये इसमें से बीच के कुछ वर्षों में कुल बारिश के आंकडे हमारे पास उपलब्द नहीं है क्योंकि इन्हें इकटा करना रह गया तो क्या हम इनका अनुमान लगा सकते हैं? और हम यह भी सवाल पूछ सकते हैं कि क्या इन आंकडों से हम यह बता सकते हैं कि आने वाले साल में कुल कितनी बारिश होगी? इन दोनों के बारे में सोचने के लिए हमें आंकडों के पैटन को देखना होगा यानि क्या आंकडों में बदलाव का कोई निश्चित धंग है? क्या उनमें हम कोई रुजान देख सकते हैं? हम आगे कुछ उधारणों के माध्यम से इस पर विचार करेंगे और यह देखेंगे कि ऐसा कब किया जा सकता है और कब नहीं मान लीजिए कि आप किसी द्रवे को 40 मिनट तक गर्म करते हैं और 4 अलग-अलग समय पर उसका तापमान नोट करते हैं जो इस तालिका में दिये हैं इन आगडों को आलेक में दर्शाने पर बिंदु प्राप्त होते हैं इन बिंदुओं से जोडती हुई एक रेखा कीचिये हम कह सकते हैं कि शुरुवात में 0 मिनट पर तापमान 20 डिग्री सेंटिग्रेट 10 मिनट बाद 30 डिग्री सेंटिग्रेट 30 मिनट बाद 50 डिग्री सेंटिग्रेट और 40 मिनट बाद 60 डिग्री सेंटिग्रेट नोट किया गया पर क्या हम इन आगडों को देखकर 20 मिनट और 60 मिनट बाद तापमान बता सकते हैं जाहिर है नहीं इन आंकडों में सिर्फ 0, 10, 30 और 40 मिनट पर तापमान दिये हैं 20 मिनट अंतराल 10 से 30 के बीच आता है हम आलेक की मदद से 20 मिनट के संगत तापमान पता कर सकते हैं जो की 40 डिग्री सेंटिग्रेट है आलेक दो यहां दिये गए आंकडों में अनंत ऐसे आंकड़े हैं जो दिये गए आंकडों के अंदर आते हैं और उनके संगत तापमान भी इस आलेक से बता सकते हैं इससे अंतरवेशन कहते हैं ध्यान दीजिए कि यहां आंकडों का परिसर याने की रेंज शूर्य से 40 मिनट तक है 50 मिनट इसके बाहर आता है 50 मिनट पर तापमान पता करने के लिए हम इस आलेक की रेखा को उसी और आगे बढ़ाएंगे आगे बढ़ाने पर हमें 50 मिनट पर तापमान 70 degree centigrade प्राप्थ हुआ इसी प्रकार आगे बढ़ाई गई रेखा पर अन्य संगत तापमान भी दशाए जा सकते हैं यह तरीका जिसमें लिये गए आंकडों के रुख को आगे बढ़ाते हुए आंकडों के परिसर के बाहर के अनंत मान पता करते हैं बहीर वेशन कहते हैं यह माना जाता है कि आंकडों के बढ़ने का रुख प्रेंड एक ही है और आंकडों के परिसर के बीच वह उसके बाहर दोनों के लिए उसमें कोई अप्रत्याशित उतार चड़ाव नहीं है अंतर वेशन और बहीर वेशन की सीमाए इस उधारण में हमने आलेक के अधार पर शून्य से चालिस के बीच 20 मिनट पर वह इस परिसर के बाहर भी 50 मिनट का तापमान बता दिया क्या आप यह बता सकते हैं कि द्रवे को 90 मिनट तक गर्म करें तब तापमान कितना होगा तालिका में आप देखते हैं कि प्रतेक 10 मिनट में द्रवे के ताप में 10 डिग्री सेंटिग्रेट की बढ़ुत्री हो रही है इस अधार पर हम कह सकते हैं कि 90 मिनट पर तापमान 110 डिग्री सेंटिग्रेट होगा क्या खुले बर्तनों में गरम हो रहे पानी का ताप हो सकता है जाहिर है कि इस ग्राफ का रुक धीरे धीरे बदला और उपलब्ध आंकडों के आधार पर बात के समय के और ज्यादा नहीं किया जा सकता दूसरा प्रश्ण यह भी है कि क्या अंतरवेशन एवं भहिरवेशन सभी आंकडों में किया जा सकता है क्या निमलिखित आंकडों में भी हम यह कर सकते हैं आईए देखें ओलंपिक में अधिक्तम उची कूत के आंकडे निम्नानुसार है यह दो है इन आकडों के आधार पर क्या आप बता पाएंगे कि उन्निसो चप्पन में उची कूत की अधिकतम मुचाई कितनी रही होगी यह संभव नहीं है क्योंकि इन में कोई रुझान नहीं है यह तो उस प्रतियोगिता में अधिक्तम दूरी के record किये गए आकड़े हैं इसी प्रकार यदि जनसंख्या के आकड़ों में कोई रुझान नहीं है तो इसमें भी हम अनुमान नहीं लगा सकते कि आगे के वर्ष में जनसंख्या कितनी होगी या दिये गए वर्षों के बीच किसी वर्ष में जनसंख्या कितनी रही होगी यानी अंतरवेशन एवं बहिरवेशन की सीमाएं हैं जो आंकडों के रूप वर रूप पर अधारित होते हैं हम प्रत्य प्रकार के आकडों के लिए अंतर वेशन और बहीर वेशन नहीं कर सकते।